Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप लोग अपनी Facebook ID का password भूल चुके हैं या उसकी यूज़र आईडी भूल चुके हैं या दोनों ही चीज़ आपके पास नहीं है, ना यूज़र आईडी है ना password है, फिर भी आप उस अकाउंट को आप खोलना चाहते हैं, उसको लॉगिन करना चाहते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो के लास्ट में आप लोगों को बताऊंगा मैं उस आईडी को आप डिलीट कैसे कर सकते हैं। अगर आपको वो आईडी नहीं चाहिए तो उसको डिलीट कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में भी आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जाएंगे क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ पे अभी हम न्यू टैब खोलेंगे। न्यू टैब यहाँ पे हम सर्च करेंगे Facebook। यहाँ पे हमने Facebook सर्च कर लिया। अभी हम ये फर्स्ट वाले पे यहाँ पे क्लिक करेंगे Facebook में। यहाँ पे अभी हम forget password करेंगे। forget password करके हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर चाहे या फिर ईमेल आईडी से आएगा तो नीचे वाले ईमेल आईडी में आपने क्लिक करना है और ईमेल आईडी डालनी है, तो आपकी यूज़र आईडी का आपको पता चल जाएगा। अभी यहाँ पे हमने मोबाइल नंबर डाला। मोबाइल नंबर में आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ये इसकी चार आईडियाँ हैं। अब चार आईडी में से अब मेरी आईडी कौन सी है, मैं एक एक करके इनको चेक कर सकता हूँ। तो अभी ये फर्स्ट वाले में क्लिक किया मैंने, इस पर अभी हमने क्लिक करके अभी यहाँ पे मैं कंटिन्यू करूँगा। अभी ये आईडी मेरे मोबाइल नंबर पे है, तो अभी मेरे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। अभी इस पर मेरा अभी ओटीपी आने वाला है, अभी इसमें ओटीपी आ चुका है। अभी अभी ओटीपी अभी यहाँ पे मैं एट ओटीपी इस पर डालूँगा। अभी जो ओटीपी आया है, अगर आपका ईमेल आईडी से बना है तो ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा। तो अभी इसको कंटिन्यू कर दूंगा मैं। कंटिन्यू करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटर अ New Password के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। अभी मैं यहाँ पे कोई भी password बना दूंगा एक, कुछ भी आप थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होना चाहिए ये password, एक कैपिटल में और थोड़ा स्पेशल कैरेक्टर भी डालने हैं और नंबर भी डालने हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर दूंगा मैं। अभी नेक्स्ट कर दिया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी Facebook पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये आईडी इस पे बनी हुई है। यहाँ पे Facebook आईडी ये मेरी बहुत पुरानी आईडी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Facebook आईडी बनी हुई है। अभी यहाँ पे मैं इसको थ्री डॉट में जाके यहाँ पे अभी इसको मैं आपको बताता हूँ इसको डिलीट कैसे करते हैं। थ्री डॉट में थ्री लाइन में जाने के बाद सेटिंग में हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अभी उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो सबसे ऊपर है इस पर हम क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे हमें अकाउंट ओनरशिप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद हम ये डीएक्टिवेट एंड डिलीशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अभी दो ऑप्शन मिल गए हमें, deactivate account and delete account. आपको अगर डीएक्टिवेट अकाउंट करना है, टेम्प्रेरी अकाउंट डीएक्टिवेट कर रहे हो तो आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आपको परमानेंट डिलीट करना है तो डिलीट में इसको चेक करके और कंटिन्यू टू अकाउंट इसको हम क्लिक कर लेंगे। फिर नेक्स्ट यहाँ पे कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन आ रहा है यहाँ पे, फिर और पूछ रहा है यहाँ पे दोबारा से कंफर्मेशन के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपका यहाँ पे डिलीट अकाउंट का ऑप्शन और आएगा। फिर यहाँ पे लास्ट में आपने अपना Password इंटर कर देना है। यहाँ पे आप अपना Password इंटर करेंगे, जो आपने Password बनाया था अभी वो Password आप यहाँ पे इंटर करेंगे। जैसे आप यहाँ पे Password इंटर करेंगे फिर यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद एक बार और लास्ट में पूछेगा डिलीट अकाउंट के लिए। तो आप जैसे यहाँ पे डिलीट अकाउंट में क्लिक करेंगे तो आपका ये अकाउंट परमानेंट डिलीट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि इसको थर्टी डे के अंदर आप दोबारा इसको लॉगिन करेंगे तो आप इसको फिर से दोबारा लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो आपका ये थर्टी डेज़ के बाद परमानेंट डिलीट हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे परमानेंट डिलीट हो चुका है अकाउंट। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना।